यहाँ पर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे क्लास एट की मैथ्स क्लास की, ठीक है? पूरे मैं आप लोग को बता दूँ, पर डे यहाँ पर आप लोग को रोज़ के आठ बजे रात में आप लोगों को यहाँ पे प्रश्न मिलेंगे, ठीक है? आठवें क्लास में जो भी क्वेश्चन है, अच्छे से अच्छे यहाँ पर नए पैटर्न पे जो भी क्वेश्चन है वो मिलेंगे आपको, ठीक है? तो जो लोग भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और क्लास एट, नाइन्थ और टेंथ का वीडियो यहाँ पर मैथ्स और साइंस के आप लोगों को देखेंगे, ठीक है? पूरे के पूरे अच्छे से समझाया जाएगा, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होगी, ठीक है? तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम लोग और समझते हैं आज पहले क्लास में मैथ्स के परिचय को। तो मैथ्स देखते हैं क्या है, ठीक है? तो आते हैं हम लोग मैथ्स पे। फ़िलहाल मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ अपना प्रैक्टिस। तो आइए देखते हैं यहाँ पर है नेक्स्ट स्लाइड पे। समझते हैं सबसे पहले नंबर को, ठीक है? नंबर आपको जानना ज़रूरी है। नंबर क्या होता है इस बात को यहाँ पर देखते हैं हम लोग, ठीक है? नंबर होता है संख्याओं का समूह। जैसे उसमें आप लोग जैसे कि गिनती आप लोग गिनवाते हैं तो उसमें देखते हैं कि एक से हम लोग गिनवाते हैं, वन टू थ्री इस तरह से स्टार्ट करवाते हैं। नहीं करवाते हैं कि नहीं करवाते हैं? करवाते हैं, बात समझ में आ रहा है, करवाते हैं, ठीक है। इस तरह से हम लोग चले जाते हैं। तो जब भी बच्चे लोग को हम लोग गोदी में लेते हैं या बच्चे को आप लोग देखेंगे स्टार्ट जब भी करवाते हैं तो वन टू से स्टार्ट करवाते हैं, ठीक है। तो वन टू से लेके जहाँ तक आप लोग गिनाना चाहते हैं उसमें आता है सबसे पहले वन टू नाइन, ठीक है। तो जब जीरो का खोज नहीं हुआ था तब नाइन तक हम लोग गिन पाते थे। टेन को समझने के लिए आर्यभट्ट जो हमारे यहाँ के विद्वान हुए, गणितज्ञ थे, ठीक है, उन्होंने जीरो का खोज किया, शून्य, ठीक है, उन्होंने शून्य दिया। तो वहाँ से हम लोग शून्य को देखते हैं। शून्य होते ही टेन यानी कि दस, ग्यारह, बारह इस तरह से चलते चला गया, ठीक है। तो ये जो गिनती की संख्या है ना, इसको हम लोग नेचुरल नंबर बोलते हैं, प्रकृत संख्या बोलते हैं, ठीक है। तो आपसे अगर पूछे कि प्रकृत संख्या क्या है तो आप लोग कह दीजिएगा कि प्रकृत संख्या गिनती की संख्या को हम लोग बोलते हैं। कि कोई प्रॉब्लम? गिनती की संख्या को क्या बोलते हैं हम लोग? प्रकृत संख्या बोलते हैं। अगर हम लोग प्रकृत संख्या में एक जीरो को ऐड कर दें, यहाँ पर जीरो को ऐड कर दें तो ये हो जाएगा हमारा पूर्ण संख्या। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा पूर्ण संख्या, ठीक है। तो आपसे अगर पूछे कि गिनती की संख्या में अगर हम जीरो को यहाँ पर ऐड कर दे तो ये कौन सी संख्या हमारा कहलाता है? ये कहलाता है हमारा पूर्ण संख्या, ठीक है। बात करते हैं हम नेक्स्ट की, ठीक है। अगले स्लाइड पे चलते हैं हम लोग, बात करते हैं यहाँ पर, समझते हैं कि पूर्ण संख्या जब हम समझ लिए तो अब हमें समझना जो है वो है आपका सम संख्या, ठीक है, सम और विषम संख्या। तो सम संख्या समझेंगे और यहाँ पर विषम संख्या हम लोग समझेंगे, सम संख्या और यहाँ पर समझेंगे हम लोग विषम संख्या, ठीक है।
तो देखिए, अगर हम बात करें यहाँ पर सम संख्या की तो सम संख्या जो भी दो से पूर्णतः डिवाइड हो जाएगा उसे हम लोग सम संख्या बोलेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर कोई भी संख्या मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक है, और बात करता हूँ यहाँ दो से ये कटेगा या नहीं कटेगा, तो आप लोग बोलिएगा कटेगा। तो देखिए ये है इकाई स्थान, ये कहलाता है इकाई, ये कहलाता है दहाई, ये कहलाता है सैकड़ा, और ये जो बगल वाला है ये कहलाता है आपका हजार, ठीक है। इस तरह से होता है, पहला इकाई होता है, दहाई होता है, सैकड़ा होता है, फिर हजार होता है, ठीक है। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार करके आप पढ़िएगा तो वहाँ से आपको समझ में आएगा इकाई क्या है, दहाई क्या है, सैकड़ा क्या है या फिर हजार क्या है। तो देखिए इकाई के स्थान पर, ठीक है, इकाई के स्थान पर, इकाई के स्थान पर अगर जीरो, दो, चार, छः अथवा आठ, ये इसमें से कोई भी संख्या अगर आपको नजर आता है तो ये सभी संख्याएँ जो है वो कहलाती हैं आपकी सम संख्या, ठीक है। कौन सी संख्या कहलाती है? ये सभी कहलाती हैं आपकी सम संख्या। बात समझ में आ रहा है? परेशानी? चलिए बात करते हैं, अगर मान लीजिए ये सम संख्या कहलाती है तो फिर विषम कौन कहलाता है? तो देखिए विषम संख्या की अगर बात करें हम लोग, विषम संख्या की बात करें तो देखिए विषम संख्या कहलाता है जिसमें दो से पूर्णतः भाग नहीं लगेगा, ठीक है, जिसमें दो से पूर्णतः भाग नहीं लगेगा उसे क्या बोलेंगे हम लोग? उसे बोलेंगे हम लोग विषम संख्या। दो से पूर्णतः भाग नहीं लगेगा या विभाजित नहीं होगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? आ रही है, ठीक है। दो से पूर्णतः भाग कहने का मतलब जैसे हम मान लेते हैं एक, दो से भाग नहीं लग रहा है, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, इस तरह से देखिए ये सभी संख्याएँ जो है इसमें क्या हो रहा है, दो से भाग नहीं लग रहा है, दो से ये पूर्णतः विभाजित नहीं होगा, ठीक है। तो इस सभी संख्याओं को हम लोग बोलेंगे विषम संख्या। बात समझ में आ रही है? सभी को कौन सी संख्या बोलेंगे हम लोग? विषम संख्या बोलेंगे, ठीक है। अगर हम बात करें आगे अभाज्य संख्या की, कौन सी संख्या की? अभाज्य संख्या। तो देखिए अभाज्य संख्या क्या है आपका, मैं वो बता देता हूँ आप लोगों को। अभाज्य संख्या क्या होती है? देखिए अभाज्य संख्या होती है वैसी संख्या जिसका अन्य कोई भी गुणनखंड ना हो, ठीक है। अन्य कोई भी गुणनखंड अगर नहीं होता है, अन्य गुणनखंड नहीं मतलब अन्य किसी भी संख्या से ना कटे सिवाय किसके किसके, एक मिनट देखिए, चलिए मैं इसको हटा देता हूँ, फिर से समझते हैं। तो जैसे आपसे पूछे अगर अभाज्य संख्या क्या है तो आप बताइएगा उसे कि अभाज्य संख्या जो होती है, तो देखिए यहाँ पर अभाज्य संख्या की अगर बात करें तो अभाज्य संख्या यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैं आपको बता दूँ, अभाज्य संख्या वैसी संख्या होती है जिसमें क्या हो कि जिसे देखिए यहाँ पर भाज्य की बात किए थे तो उसमें एक और स्वयं के अलावे, एक और स्वयं के अलावे अगर अन्य से कटे, ठीक है, एक और स्वयं के अलावे, स्वयं समझ रहे हैं ना, जैसे मान लीजिए कि एक और स्वयं कहने का मतलब जैसे फोर हुआ तो फोर में क्या है, फोर में वन से भी भाग लगेगा, ठीक है, टू से भी भाग लगेगा और फोर से भी भाग लगेगा। बात समझ में आ रहा है, वन से भी लगेगा, टू से भी लगेगा और फोर से भी लगेगा। लेकिन अगर बात करें हम यहाँ पर तीन की, ठीक है, तो तीन में क्या होगा ना कि आप एक से भाग लगा सकते हैं और तीन से भाग लगा सकते हैं, इसके अलावा और अन्य संख्या से आप नहीं लगा सकते, ठीक है। तो इसलिए ऐसी संख्या को जो है ना हम लोग कहेंगे अभाज्य संख्या, ठीक है। अभाज्य संख्या की श्रेणी में इस सारी संख्या को रखेंगे। जैसे आप बात कर ले सेवन की, तो सेवन क्या है, अभाज्य संख्या, एक और सात से कर रहा है, ठीक है। अगर आपसे पूछते क्वेश्चन की सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, ठीक है, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो है ना वो हमारी दो है, ठीक है। दो में क्या होता है ना, दो में एक ना, एक जो भी बता रहे हैं वो गलत है, ठीक है। एक की अगर बात करें हम लोग तो एक क्या होता है कि आपका ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य है, तो आप नोट बना के लिख सकते हैं यहाँ पर है कि एक ना तो आपका भाज्य है ना ही अभाज्य है। मैं थोड़ा सा ऊपर कर दिया हूँ इसको, ठीक है। अब आप लिख सकते हैं यहाँ पर एक ना तो भाज्य है और ना ही अभाज्य है, ठीक है। आप इस बात को नोट में लिख सकते हैं। बात समझ में आ रहा है, ना ही क्या है, अभाज्य है। तो इस तरह से आप लोग इसको क्या कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं, ठीक है। अगर बात करें हम भाज्य संख्या की, ठीक है ना, तो भाज्य संख्या क्या होती है वो मैं बता देता हूँ आपको। भाज्य संख्या की अगर बात करें तो भाज्य संख्या होती है हमारी, जैसे यहाँ पर देखिए भाज्य संख्या, तो भाज्य संख्या कहलाएगी आपकी वैसी संख्या, ठीक है ना, वैसी संख्या जिसमें या जिसका जिसका एक और स्वयं के अलावे, एक और स्वयं के अलावे अन्य गुणनखंड हो, ठीक है, अलावे क्या हो, अन्य गुणनखंड हो, ठीक है। इसे हम लोग बोलेंगे, इसे हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे, बिल्कुल सही, भाज्य संख्या बोलेंगे, ठीक है, गुणनखंड हो। बात करें अगर जैसे की, तो जैसे हमारा क्या हो जाएगा वो देख लीजिए। जैसे हमारा यहाँ पर हो जाएगा, जैसे में देख लीजिए आप लोग, चार हम लोग देखे थे ऊपर नहीं, तो चार क्या है ना हमारी भाज्य संख्या है। जैसे कि ये वन से भी लगेगा, टू से भी लगेगा और फोर से भी लगेगा। जैसे बात करें हम सिक्स की, तो सिक्स में देखिए, सिक्स में किस किस से लग सकता है, वन से और सिक्स से तो लगेगा ही, लेकिन बाद में देखिए आप दो से भी लगा सकते हैं इसमें और तीन से भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये जो दो और तीन से लगा, ये एक और स्वयं के अलावा अन्य संख्या है, ठीक है, जिसे ये कट रही है, तो इसीलिए ऐसी संख्या को हम लोग क्या बोलेंगे, ऐसी संख्या को हम लोग बोलेंगे भाज्य संख्या, ठीक है। तो देख लीजिए आप लोगों ने अभी सीखा कि अभाज्य और भाज्य संख्या। अभाज्य संख्या वैसी संख्या होती है जिसमें क्या हो, एक और स्वयं के अलावा अन्य से ना कटे, ठीक है। जबकि एक की बात की तो एक ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य है। और भाज्य संख्या की अगर बात करें तो वैसी संख्या जिसका एक और स्वयं के अलावा अन्य गुणनखंड न हो, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं अभाज्य संख्या, सॉरी भाज्य संख्या। बात समझ में आ रही है? चलते हैं आगे। आगे बात करते हैं हम लोग सम और विषम की बात कर लिए हम लोग अभी, और भाज्य अभाज्य की भी बात कर लिए हैं। तो अब हमारा बचता है यहाँ पर परिमेय संख्या, ठीक है। परिमेय संख्या के बारे में हम लोग जानेंगे। तो देखिए यहाँ पर परिमेय संख्या क्या है, ठीक है। तो परिमेय संख्या को हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर। तो परिमेय संख्या को जानने के लिए आप लोग जान लीजिए कि परिमेय संख्या जो होती है वैसी संख्या होती है, परिमेय संख्या जो होती है वैसी संख्या होती है जिसे पी वाई क्यू के रूप में लिखा जाए, ठीक है। तो आप परिभाषा लिख भी सकते हैं, वैसी संख्या जिसे जिसे आप पी वाई क्यू के रूप में, पी वाई क्यू मतलब भिन्न के रूप में, ठीक है। पी वाई क्यू के रूप का मतलब क्या होता है, भिन्न के रूप में, ठीक है, भिन्न के रूप में लिखा जाए, ठीक है, रूप में लिखा जाए तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, तो इसे बोलेंगे हम लोग परिमेय संख्या, ठीक है। तो इसे हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे, परिमेय संख्या बोलेंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, एक बात क्या ध्यान रखना है आपको, क्यों बराबर जीरो नहीं लिखना है। क्या लिखना है कि क्यों बराबर क्या नहीं हो, जीरो नहीं हो। बराबर देखिए अगर काट देंगे तो उसे बोलते हैं नहीं होना, ठीक है। तो जीरो नहीं हो तो क्या हो, जैसे देखिए नीचे में जीरो की बात किया है, जैसे हम बात कर लेते हैं अभी समझिएगा, क्यों बराबर जीरो नहीं बोला है यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा, आप कोई भी संख्या जैसे हम सेवन बाय फोर लिख लिए, ठीक है। तो देखिए इसे पी को रिप्रेजेंट कर रहा है सेवन, लेकिन फोर को रिप्रेजेंट कर रहा है क्यू, ठीक है। तो क्यू बराबर जीरो कहने का मतलब है कि कभी भी भिन्न का हर, जैसे इसे सेवन को बोलते हैं हम लोग अंश, ठीक है, सेवन को क्या बोलते हैं, अंश बोलते हैं, लेकिन चार को क्या बोलेंगे, हर बोलेंगे, ठीक है। तो सेवन यहाँ पर हमारा अंश हो जाएगा और चार यहाँ पर हर हो जाएगा। तो बात करें अगर फोर की, तो फोर की जगह पर क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर जीरो हो जाता है, मान लेते हैं अगर ये क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है, तो ये जब जीरो हो जाएगा तो ये इन्फिनेटिव कहलाएगा हमारा, क्या कहलाएगा, इन्फिनेटिव कहलाएगा, ठीक है। ये हमारा क्या कहलाएगा, इन्फिनेटिव कहलाएगा। ये हमारा क्या कहलाएगा, इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव मतलब होता है अपरिभाषित, क्या कहलाएगा, अपरिभाषित कहलाएगा। बात समझ में आ रही है, प्रॉब्लम, ठीक है। तो देख लीजिए हमने आपको अभी बताया कि ये संख्याएं जो है ये कहलाती है हमारी, देख लीजिए मैं फिर से एक बार बता देता हूँ। भाज्य संख्या आप लोगों ने देखा, वैसी संख्या जिसका एक और स्वयं के अलावे अन्य गुणनखंड हो उसे हम लोग बोलते हैं भाज्य संख्या, ठीक है।
और यहाँ पर परिमेय संख्या की बात की, वैसी संख्या जिसे पी बाई क्यू के रूप में लिखा जाए तो इसे परिमेय संख्या कहते हैं, और क्यू बराबर क्या नहीं होना चाहिए, ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से परिमेय संख्या के बाद आता है अपरिमेय संख्या, ठीक है। और ये वास्तविक संख्या का ये दो रूप है, ठीक है। वास्तविक संख्या का दो प्रकार होता है। जैसे देखिए हम बता दें आपको फिर से एक बार, देखिए वास्तविक संख्या होता है, ठीक है। तो वास्तविक संख्या का दो प्रकार होता है, वास्तविक संख्या का दो प्रकार होता है। पहला के बात करें तो ये था परिमेय, ठीक है, और दूसरी की बात करें तो क्या हो जाएगा, वो अपरिमेय हो जाएगा, ठीक है। तो परिमेय और अपरिमेय दो संख्या होता है, ठीक है। तो परिमेय अपरिमेय दो संख्या होता है, तो इसी से हम लोग यहाँ पर बात करेंगे कि जैसे देख लीजिए परिमेय संख्या और यहाँ पे अपरिमेय संख्या आप लोगों ने देखा, ऊपर में आप लोगों ने देखा परिमेय जिसे पी बाई क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है, जहाँ क्यू बराबर क्या नहीं हो, क्यू बराबर जीरो नहीं हो, ठीक है, आप लोगों ने ये भी देख लिया है। अपरिमेय की अगर बात करें तो इसे पी बाई क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता। कहने का अर्थ क्या होता है वो समझ लीजिए आप लोग। कहने का अर्थ हमारा ये होता है कि पी बाई क्यू के रूप में लिखने का अर्थ होता है कि जैसे हम मान लेते हैं रूट दो है, ठीक है, तो रूट दो है तो रूट दो का वर्गमूल पूर्णतः नहीं ना निकलेगा, पूर्णतः नहीं निकलेगा तो इसे बोलेंगे अपरिमेय, ठीक है। जैसे रूट थ्री की बात करें तो रूट थ्री भी कैसी संख्या हमारी है, अपरिमेय संख्या है। रूट फोर, देखिए यहाँ पर रूट फोर की अगर बात करें तो इसका वर्गमूल निकलता है, वो कितना निकलता है, दो निकलता है, ठीक है। तो दो तो हमारी कैसी संख्या हो जाएगी, परिमेय संख्या हो जाएगी। कारण यह है कि नीचे कुछ नहीं है तो कितना लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्यू बराबर जीरो नहीं ना हुआ, वो नहीं ना हुआ, बात समझ में आ रहा है ना। तो इसीलिए ये कैसी संख्या कहलाएगी आपकी, परिमेय संख्या कहलाएगी। बातें समझ में आ रही है, प्रॉब्लम? तो ये कैसी संख्या कहलाएगी, परिमेय संख्या आपकी कहलाएगी। बात समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत? ठीक है। तो अब आप लोगों ने परिमेय अपरिमेय, यहाँ पर सम संख्या विषम संख्या, ये सारा कुछ जाना, ठीक है। मैं एक बार सबको फिर से एक बार रिवीजन करवा दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो देख लीजिए यहाँ पर आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि अभाज्य संख्या, ठीक है, इसके बाद आप लोगों ने देखा भाज्य संख्या, इसके बाद आप लोगों ने देखा परिमेय संख्या, और इसके बाद आप लोगों ने देखा है यहाँ पर अपरिमेय संख्या, ठीक है। तो परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या की अगर बात करें तो आपसे क्वेश्चन में यही पूछता है कि निम्नलिखित में कौन परिमेय है या फिर कौन अपरिमेय है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए क्वेश्चन भी लेके आऊँगा कि निम्नलिखित में कौन परिमेय है या कौन अपरिमेय है, ठीक है ना। तो उसमें से आपको वहाँ पर चुन कर चूज करना पड़ेगा, ठीक है। और आप लोगों से पूछ दे कि बताइए कि जीरो कैसी संख्या है, ठीक है ना। मैं यहाँ पर आप लोगों से पूछ रहा हूँ जीरो शून्य जिसको बोलते हैं, ठीक है, शून्य कैसी संख्या है, परिमेय या अपरिमेय, ठीक है ना। तो आप लोग इसे बता सकते हैं कि ये परिमेय है, क्योंकि नीचे अगर कुछ नहीं है तो कितना लिख सकते हैं हम, वन लिख सकते हैं, ठीक है। और वन जब ही लिखेंगे तो ये पी बाई क्यू के रूप में आ गया, आ गया ना। तो पी बाई क्यू के रूप में आ गया, तो यहाँ पर देखिए क्यू बराबर जीरो नहीं ना है, क्यू बराबर जब ये जीरो नहीं है वन है, ठीक है। तो ये कैसी संख्या कहलाएगी, परिमेय संख्या कहलाएगी। बात समझ में आ रही है? चलिए तो आज भर रखते हैं इतना ही, और अगले दिन से यहाँ पर हम लोग इसका सभी गुण करेंगे, संवर्ग नियम, इसके बाद हम लोग करेंगे साहचर्य नियम, इसका क्रम विनिमय नियम, ठीक है, वितरण नियम, इन सारे बातों को करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों से शेयर करें, ठीक है। और चैनल पर जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye, take care.